यहां के पार्टियां पूरे प्रस्तापित हैं, इनको क्या डर हैं समझ में नहीं आता, क्यों ऐसा करते हैं समझ में नहीं आता, क्यों उल्टा सुल्टा बात करने लगते हैं, हमारा जो एजन्डा है, उस एजन्डा पर बात करो, उस एजन्डा डिसकस करो, देवेंदर फटन मुक्य मंत्री आपके उप मुक्य मंत्री है नांदेर में पहली बार जब मैं आया था तो उन्होंने कहा था केसियार जी आपका यहां क्या काम है आपका तो काम तेलंगाना में है मैंने कहा भाया मैं बारत के नागरिक हूँ कहीं भी जाके काम कर सकता हूँ, मैं यहाँ किसान के उद्धार के लिए आया हूँ अगर मुझे नहीं चाहते हो तेलंगाना एजंडा मक्की का मक्की शेंबल तक का इंप्लिमेंट करो मेरा काम कतम मैं मजज़ पे चले जाओंगा महारास्टर नहीं आओंगा उसका जवाब नहीं है उनसे उसका जवाब आता ही नहीं है उनको कहिना चाहिए कि बिल्कुल हम आमल करेंगे, नहीं करते केंद्र सरकार एक 6000 रुपे देते हैं वो भी कम लोगों को, कम किसानों को हमारे पास कोई ऐसा अभेद नहीं है पूरे किसान जितने भी है 70 लाग किसानों को हम रहीत बंदू जो स्कीम है 10,000 देने वाला, छोटा बड़ा सुप किसानों में देते हैं कोई बेद बाव नहीं है उसमें इसी प्रकार का यहां भी आना चाहिए लेकिन जैसा बियारेस ने प्रवेश किया महारास्त में फिर 6,000 का इलान हुआ वो किसको देंगे जो किसान सम्मान निदी मिल रहा है उनी को देंगे, बागे को नहीं देंगे वो भी पूर्ण रूप से नहीं 2,000 करके 3 किस्तों में देते हैं हमारे पास ऐसा नहीं है पसल को 5,000 एक देते हैं निवेश के लिए फिर दूसरा पसल के दूसरा दे देते हैं मुफ्त में पानी देते हैं मुफ्त में बिजली देते हैं और हर्दाना उनका करित है करिते भी कैसा सीधे उनके बैंक में जाता है आप लोग प्रसंद हो